babakaaashirwadspm channel पर आपका स्वागत है। मेरा नाम सुमन मलिक रोहतक हरियाणा से है। दीपक की आकृतियों में आपको अलग-अलग आकृतियाँ दिखाना हमारा एक उद्देश्य होता है। इस आकृति में आप दर्शन कीजिए। मैंने बहुत सारी वीडियो में पहले भी बताया है कि जो ये पूरा गोल जैसे जैसे आंखें दिखाई देती हैं या आपकी जैसे इसमें दो बिंदु दिखाई दे रहे हैं पूरे गोल गोल, तो ये आकृति हम जब भी ऐसे हम आकृति के दर्शन करते हैं तो क्या तो हम ये मानते हैं कि ये जिस देवता की हम पूजा कर रहे हैं उनके नयन हैं। पर यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो आपको नज़र आएगा कि इसमें हमें जैसे कि सूर्य को हम देखते हैं जब वो सुबह उगता है लालिमा से युक्त ये दर्शन हो रहे हैं। क्योंकि आपने इस दीपक को ध्यान से देखा होगा कि ये राम दरबार के सामने, हनुमान जी के सामने ये दीपक जलाया गया हुआ है और राम जी को सूर्यवंश से जोड़ा गया है। इसलिए बहुत सारी आकृतियाँ अगर आप देखोगे तो उन आकृतियों में ये चिन्ह आपको ज़रूर नज़र आएगा कि सूर्य की आकृति बहुत ज़्यादा बनती है। ये आकृति आप दूसरी आकृति देखें, इस आकृति में आप जैसे एक पिंडी रूप में दर्शन कर रहे हैं। आभा बहुत अच्छी है, नील ब्लू कलर भी नीचे का बना हुआ है। जब भी ऐसी आकृति बनती है, देखो इस आकृति का जो एक तरह से ओज है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। और जो नीचे का कलर है इसमें छोटे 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 आप देखो ना, जैसे मैं कई बार कहती हूँ कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि, अ, गेंदे के फूल हर मंदिर में चढ़ाए जाते हैं, हर भगवान को चढ़ाए जाते हैं लगभग, और लोग गेंदे के फूल ही बहुत ज़्यादा चढ़ाते हैं। क्या वो सस्ते होते हैं इस वजह से? नहीं, कहा जाता है कि गेंदे का एक फूल बहुत सारे फूलों का गुच्छा माना जाता है। जैसे इस आकृति को आप देखोगे, बिल्कुल जब इस आकृति पर फोकस कर रहे हैं तो छोटे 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 आपको जैसे तारे दिख रहे हैं। देखो दीपक की आकृतियाँ जब हम अपनी मन की दृष्टि से प्रेमा भाव से देखते हैं तब वो हमें बहुत सुंदर और दैवीय शक्तियों से भरी हुई नजर आती है। आप इसमें जितनी आकृतियाँ देखोगे ये एक ही घर की आकृतियाँ हैं, पर अलग-अलग देवताओं के सामने ये अलग-अलग आकृति मतलब दीपक जलाते हैं। तो ये आप अद्भुत देखो कि अलग-अलग उनमें आकृतियाँ बन रही हैं। तो ये भी एक अद्भुत है कि उसको बदलते हुए देखते हैं। सुबह वो अलग रूप में होती है, थोड़ा-थोड़ा अगर घंटे दो घंटे बाद हम उस आकृति को देखते हैं तो उसमें बहुत ही एक अलौकिक प्रभाव दिखता है।
तो ऐसी आकृतियाँ दिखाना मेरा एक उद्देश्य है कि इससे आप एक ऐसी चीज़ देखोगे हमारे चैनल के माध्यम से कि आप बहुत सारे, बहुत सारी आकृतियों के दर्शन कर पाओगे। मेरे से एक पीछे भी एक ने पूछा था कि जो ब्लू कलर है अगर ये बनता है तो ये कितना पवित्र या कितना पॉजिटिविटी से भरा होता है। तो कहा जाता है कि हमारे धर्म में नीले कलर को बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना जाता है, एनर्जी से भरा हुआ माना जाता है, शक्तियों का प्रतीक माना जाता है। जैसे माता जो काली है उनका कई रूप आप नीली माता काली देखोगे, नीला कलर मिलेगा उन पर, क्योंकि माता काली के भी बहुत सारे रूप हैं जिनमें उनको कहीं पर काला रूप दे रखा है, बिल्कुल उनको काला शरीर बना रखा है, कहीं में नीला बना रखा है। ऐसे ही आप शिव जी का भी देखोगे तो उनके शरीर को भी नीला दिखाया जाता है, कृष्ण भगवान के शरीर को नीला दिखाया जाता है, राम जी को नीला दिखाया जाता है। ये बहुत सारी फिल्मों में, बहुत सारी मूवीज़ में दिखाते हैं। तो इसके पीछे का रहस्य है, हम देखते तो हैं कि भाई स्पेशल लगाया गया है और हमें महसूस भी होता है कि ये दिखाया दे रहा है, तो क्यों दिखाते हैं, उसका कारण क्या है? क्योंकि वो ऐसी शक्ति होती है जो हमारे संसार से जुड़ी होती है। जैसे आकाश का बहुत सारे कलर हैं, पर जब वो नीला होता है तो अब हमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो ऐसे ही अगर आपके दीपक में नीला कलर आया है तो ये शक्तियों से भरा हुआ है, पवित्रता से भरा हुआ है। इस विषय पर मैंने पहले भी वीडियो बनाई है, अगर आप देखना चाहो तो चैनल पर है, जिसमें पहले मैंने ये सीरीज़ शुरू की थी जिसमें लाल कलर, नीला कलर, पीला कलर, बहुत सारे कलरों के बारे में मैंने बताया भी था। और मेरा उद्देश्य रहता है कि आपको अलग-अलग चीज़ें नई-नई दिखाने की मैं कोशिश करूं या बताने की, तो वो आप ज़रूर देखें। अब इनकी ये देखो दूसरी आकृति है, तो यहाँ पर इन्होंने अपना जो मंदिर बनाया है उसमें ये अलग-अलग देखो एक ही घर की हैं ये सारी, पर आकृतियाँ अलग हैं, उनमें कलर्स भी अलग हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग ये कह देते हैं ना कि हम इन आकृतियों को बनाते हैं या हम भाई मॉडिफाई करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये अलग-अलग भक्तों के द्वारा भेजी जाती हैं जिनको हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। और शायद मैं ये कहती हूँ उन भक्तों को भी आशीर्वाद प्राप्त होते रहें और उनका भी, जैसे कहते नहीं कि आकृतियाँ उनकी अमर रहेंगी, इस चैनल पर जब तक रहेंगी अमर रहेंगी। क्यों? क्योंकि हम कोई भी चीज़ अपने चैनल पर डालते हैं वो कभी भी हम देख सकते हैं। और ये देखो कितनी सुंदर आकृति है। इस देखो इस आकृति में अलग रूप है, आप देख रहे हो ना कि हर आकृति में इनके अलग-अलग रूप हैं, क्योंकि ये अलग-अलग, जैसे देखो मैंने ये बात कईयों ने पूछा है कि जी अलग क्यों है, क्या कारण है। इसका कारण यही होता है कि अग्निदेव के द्वारा जिस भी देवी देवताओं को हम प्रसन्न करने के लिए दीपक जलाते हैं, वो देवी देवता तक हमारी सीधी बात जाती है, या कह सकते हैं हमारी पुकार, या अग्निदेव को जो ये वरदान है कि उनके द्वारा हर किसी को, हर देवता, यहाँ तक भी कहा जाता है कि अगर कोई प्रेतों की भी सिद्धि करना चाहता है या तांत्रिक हवन करना चाहता है, वो भी हवन के द्वारा उस विधि को सफल करने की कोशिश करता है। तो ये आकृति देखो कितनी अच्छी है, जैसे कि बड़े-बड़े फूल बने हुए हैं। इसमें बड़े का मतलब फूलों की जो अंदर की झांकी दिखती है वहाँ पर है। आकृति स्पष्ट और बहुत सुंदर है। और देखो आकृति का जो रूप होता है, अगर हम चारों तरफ से देखें तो वो बदलता है, तो उस बदले हुए रूप को आप देख सकते हैं। और आप अपने घर में भी देखो, जैसे एक फूल खिलता है, जैसे एक लौंग का फूल बना हुआ है, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो जैसे लौंग होती है, लौंग का फूल की तरह है, क्योंकि कहते हैं लौंग बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग होती है, बहुत ज़्यादा। हर किसी को मैं ये कहती हूँ, अगर आप हिंदू हो, सनातन को मानते हो, तो अपने मंदिर में लौंग ज़रूर रखा करो, अपने दीपक में लौंग ज़रूर डालो, अपने हवन में लौंग ज़रूर डालो, अपने खाने में ज़रूर डालो। कहते हैं लौंग शरीर को भी अच्छा बनाती है, आपके घर की एनर्जी को भी अच्छा करती है। कुछ चीज़ें जो हमारे पूर्वज करते थे वो कई बार हमें बता नहीं पाए कि उसका क्या उद्देश्य है, नहीं तो उनके कारण बहुत सारी चीज़ें सात्विक चलती रहती हैं। अब इस दीपक की आप देखो एनर्जी, इसमें एक साथ है, जैसे मुख भी बना हुआ है, चंद्र भी बना हुआ है, छोटे-छोटे डॉट्स के रूप में आप आकृति देख सकते हो। और देखो ये लो छोटी चल रही है इनकी, कहीं पर लो अलग चल रही है। हर आकृति इनके घर में चार या पांच से ज़्यादा दीपक जलाए जाते हैं अलग-अलग भगवान को लिए। अब देखो जैसे कि दिल है, कितनी सुंदर आकृति है ये। इन आकृतियों में आप देखो कि अलग-अलग आपको एक ऊर्जा फील होगी। जैसे इस आकृति को हम देखते हैं तो जैसे कि एक कांच का गोला नहीं बना देते हैं, ऐसे एक कांच के गोले में एक सुंदर सी आकृति है, एक माता रानी के दर्शन हो रहे हैं। तो इन दर्शनों से हमें बहुत लाभ मिलता है। और जो भी ये सोचते हैं कि हमारी आकृतियों पर ब्लू कलर बन रहा है, अच्छा है कि नहीं है, ये बहुत अच्छा है। देखो जैसे कि नाग बना हुआ है, नाग शक्ति के रूप में दीपक में नाग बनना भी बहुत अच्छा होता है। अगर आप माता लक्ष्मी के नाम से दीपक जलाते हैं तो उसमें चावल ज़रूर डालें, आपके घर में कभी खाने पीने की कमी नहीं रहेगी। और अगर आप हनुमान जी के नाम का दीपक जलाते हैं तो उसमें दो बूंद दो बूंद चमेली के तेल के डाल दें या कोई भी इत्र। और अगर आप शिवजी माता पार्वती के लिए दीपक जला रहे हैं तो उसमें आप सदैव इस बात का ध्यान रखें, उसमें थोड़ी सी मिश्री या पतासा ज़रूर डालें भोग के रूप में, क्योंकि बहुत सारे लोग, मैंने उनकी आकृतियों को देखा है कि बहुत सारे लोग बहुत ही अच्छी तरह से आकृतियाँ जलाते हैं। देखो इनकी कितनी अच्छी बात है कि जो इनका दीपक है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा है। कईयों की दीपक हम देखते हैं बहुत ही गंदे होते हैं, तो आप मेरी इस बात का बुरा मत मानना। देखो मेरे को जो चीज़ दिखती है मैं कई बार आपको सिर्फ समझाने के लिए कहती हूँ कि वो जो दीपक होते हैं जो गंदे हो जाते हैं उनको आपको साफ़ करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप किसी चीज़ को साफ़ नहीं कर रहे हैं तो आपको भी उसका दोष लगता है, आपकी पूजा का फल कम होता है। इसलिए आप एक नियम बनाकर उनको साफ़ ज़रूर करें। और अगर आपको लगता है कि आपके घर में नेगेटिविटी ज़्यादा बन जाती है तो दीपक में दो काली मिर्च ज़रूर डालें, दो लौंग ज़रूर डालें। और अगर आपको ये रहता है कि हमारे घर में प्रेम रहना चाहिए, जैसे जिनके घर में प्रेम की कमी है, आपस में तनाव ज़्यादा रहता है, उनको दीपक में गुलाब जल या गुलाब की पंखुड़ियाँ डालनी चाहिए या गुलाब का इत्र आता है तो वो वो आप ज़रूर डालें, क्योंकि हर दीपक में अलग-अलग शक्तियाँ निहित होती हैं। आप किस उद्देश्य से दीपक जला रहे हैं, ये उद्देश्य बहुत ज़रूरी है। आप देखो इनकी आकृतियों में आप अलग-अलग प्रभाव महसूस कर भी रहे होंगे कि देखो अलग-अलग आकृतियों में अलग-अलग रूप दिखाई दे रहे हैं। ये देखो कितना मनोहर दृश्य आप देख रहे हैं। तो इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें कि अगर आप ये बार-बार महसूस करते हैं कि आपके घर में कोई भी काम बार-बार रुक रहा है, काम नहीं बन रहा है, तो आप जब दीपक जलाते हैं उस दीपक की इस बात पर ज़रूर ध्यान दें कि जो आप दीपक जला रहे हैं, घी का जला रहे हैं, उसमें दो दाने मिश्री के डालें, क्योंकि बहुत सारे लोग भोग प्रदान नहीं करते हैं, तो इसी में आप दो मिश्री के दाने डालें, उससे भी आपको बहुत अच्छा प्रभाव मिलेगा। दीपक में अगर आपको लगता है जैसे इनकी सामने जैसे इनकी आकृति है, ऐसी आकृति आपकी बन रही है, बहुत शांत लो चल रही है, ब्लू कलर बना हुआ है, जब भी ऐसी आकृति बनती है तो अगर इस आकृति का लास्ट में कुछ भी अंश बच जाता है तो उसको आप उठा कर रखें, उनका दैवी प्रयोग करें, क्योंकि उसमें शक्ति आई है, वो शक्ति सदैव रहेगी। और हनुमान जी ऐसे ही आप।